इस बार विधानसभा चुनाव काफी रोचक होने वाले हैं, क्योंकि दिग्गज राजनीतिक पार्टियों के साथ साथ क्षेत्रीय पार्टियों और निर्दलियों ने प्रत्याशियों का गणित बिगाड़ करके रख दिया है। बात करें सीकर विधानसभा क्षेत्र की तो यहां पर 16 उम्मीदवार चुनावी मैदान में जनता के सामने है। इनमें से कांग्रेस से राजेंद्र पारिक, भाजपा से रतनलाल जलधारी, माकपा से उस्मान खां और निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में भाजपा के बागी ताराचंद धायल ताल ठोक चुके हैं। सीकर में भाजपा कांग्रेस के प्रत्याशियों के लिए भी चुनावी राह आसान नहीं है। मुकाबला काफी कड़ा और रोचक होने वाला है। सीकर में भाजपा के उम्मीदवार रतनलाल जलधारी और कांग्रेस के राजेंद्र पारिक के मध्य सीधा कड़ा मुकाबला होने के बावजूद भाजपा के बागी ताराचंद धायल और कांग्रेस के बागी बसपा उम्मीदवार शकील सुल्तानिया, माकपा उम्मीदवार उस्मान खां चुनाव परिणाम को प्रभावित करेंगे। क्षेत्र से कुल 16 उम्मीदवारों में से पांच उम्मीदवार मुस्लिम हैं, जिनमें माकपा के उस्मान खां, बसपा के शकील सुल्तानिया, एसडीपीआई के कासम खिलजी, जेजेपी के बरकत अली, जनता कांग्रेस से जमील खत्री चुनावी मैदान में है। इनमें उस्मान खान अपनी पार्टी के संघर्ष के नाम पर मत मांग रहे हैं। शहर से मुस्लिम समुदाय की बड़ी रंगरेज बिरादरी के शकील सुल्तानिया का दलित और अपनी बिरादरी में अच्छा खासा प्रभाव बताते हैं। वहीं जेजेपी और जनता कांग्रेस के उम्मीदवार बरकत और जमील भी मत पाने की कोशिश करेंगे। कांग्रेस की तरफ से उम्मीदवार राजेंद्र पारीक के अलावा सभापति जीवन खान ने कमान संभाल रखी है। राजनीतिक पार्टियां अपनी अपनी जीत के दावे कर रही है, वहीं उनके समर्थक अपनी अपनी जीत के समीकरण गिनाते हैं। भाजपा के बागी और निर्दलीय प्रत्याशी ताराचंद धायल, पूर्व प्रधान उस्मान खान की जाट और मुस्लिम वोटर्स में गहरी पेठ आंकी जा रही है। अब देखना यह होगा कि धायल और उस्मान खान इनमें कितनी सेंध लगा पाते हैं। बात करें सीकर विधानसभा क्षेत्र के 16 उम्मीदवारों के नामों की तो इनमें है लक्ष्मीकांत बहड़, जो भारतीय जनराज पार्टी से चुनावी मैदान में है, उस्मान गनी माकपा से है, रतनलाल जलधारी भाजपा से हैं, राजेंद्र पारीक कांग्रेस से हैं, भगवाना जनसत्ता पार्टी से हैं, झाबर सिंह आप पार्टी से हैं, कासम खिलजी एसडीपीआई से हैं, विजेंद्र भारतीय युवा जान एकता पार्टी से हैं, ताराचंद धैल निर्दलीय हैं, राजेंद्र कुमार निर्दलीय हैं, सीताराम नायक आरएलपी से हैं, बरकत मोहम्मद जेजेपी से, मोहम्मद जमील जनता कांग्रेस से, अनिल कुमार निर्दलीय और नरेंद्र कुमार निर्दलीय। इसके साथ ही शकील अहमद बसपा से चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं।